मॉर्निंग। आज हम लोग बात करेंगे स्ट्रोक के बारे में, पैरालिसिस के बारे में, लकवे के बारे में। इसमें आप लोग देख रहे होंगे किन किन लोगों को ढीला हो जाता है हाथ स्ट्रोक के बाद। ये फ्लैसिड स्टेट होता है जिसमें ब्रेन और मसल्स का कनेक्शन टूट जाता है, इसमें कमांड नहीं मिलता और बिल्कुल हाथ ढीला या पांव ढीला हो जाता है। इसमें physiotherapy का रोल बहुत ज्यादा रहता है क्योंकि नहीं तो मसल कंट्रोल नहीं होने की वजह से डिसलोकेशन हो सकता है और पेशेंट को रिकवरी में टाइम लग सकता है। ये सीवियर केसेस में भी देखा गया है। दूसरा होता है स्पास्टिक स्टेज या टाइट का स्टेज, जिसमें हाथ या पांव सीधा नहीं होता और होता है तो बहुत तकलीफ होती है। इसमें स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन का प्रॉपर कनेक्शन नहीं होता और जो हमारे रिफ्लेक्सेस हैं, जैसे अगर कोई चूंटी काटता है या आग लगती है तो हम लॉक कर लेते हैं, कुछ ऐसा। सो, इस रिफ्लेक्स की वजह से स्पास्टिसिटी या टाइटनेस देखने मिलती है। इसमें भी physiotherapy का रोल ज्यादा रहता है, जैसे कि हम मसल को रिलैक्स कर पाएं, नॉर्मल ला पाएं। दोनों में physiotherapy के इंपॉर्टेंस के लिए आपको हमसे मिलना चाहिए। हम हैं Doctor Bulao, आपका अपना home physiotherapist. Thank you. लोचा।